तो प्यारे बच्चों पिछला वीडियो फिर से कट हो गया, ठीक है ना। तो अपन क्या करें, अपन पता नहीं कहाँ तक पहुँच गए थे, ठीक है, यहाँ तक तो कम से कम पहुँच ही गए होंगे, उसके बाद ही कट हुआ होगा। तो बच्चों one minus cos two theta is equal to two sine square theta, तो वन माइनस कॉस थीटा बस क्या होगा, two sine square theta. Two theta का था थीटा, तो थीटा का था थीटा अपॉन टू। तो ऐसे वन माइनस प्यारे बच्चों कॉस राम क्या हो जाएगा, टू साइन स्क्वायर, फिर बच्चों राम अपॉन टू। ऐसे वन माइनस कॉस, मतलब जो भी कॉस के आगे थीटा है, कोण है, उसी का आधा होता है। इस बार कोण क्या है, pi upon two minus x है प्यारे बच्चों, तो बन जाएगा टू साइन स्क्वायर, है ना, टू साइन स्क्वायर कोण बटे दो, कोण क्या है, एंगल क्या है, pi upon two minus x है, इसका अपॉन टू। ठीक है प्यारे बच्चों, तो अपन यहाँ पे लिखेंगे two sine square sine square pi upon two minus x upon two. इस टू से ये टू अपन कैंसिल कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, देखो थोड़ा सा अपन डिटेल में जाएं आराम से, पहली बार जब भी पढ़ें बच्चों अपन आराम से पढ़ें, किसी भी शॉर्ट ट्रिक के तरीके में ना रहें, है ना, तो उससे अपना ही फ़ायदा होना है। अब प्यारे बच्चों इसको आप यहीं पे सॉल्व कर लो या तो अलग सॉल्व कर लो। कैसे सॉल्व होगा बच्चों, pi upon two minus x upon two है, इसके अपॉन में कुछ नहीं बच्चों, तो टू अपॉन वन कर लें। फिर अगले स्टेप में ऊपर जाएगा तो पाई अपॉन टू और माइनस एक्स है, ये ऊपर टू अपॉन वन ऊपर जाएगा तो वन अपॉन टू हो जाएगा। अभी वन अपॉन टू का अंदर गुणा होगा तो वन का गुणा पाई से पाई दो दूनी चार माइनस वन का गुणा एक्स से एक्स अपॉन में दो आ जाएगा, है ना। मतलब इसको अगर अपन सिंप्लीफाई करके लिखें बच्चों तो pi upon two minus x upon two को हम बच्चों क्या लिख सकते हैं, pi upon four minus x upon two, ठीक है ना। तो y is equal to प्यारे बच्चों tan इनवर्स क्या हो जाएगा, रूट यहाँ पे है कॉस स्क्वायर, कॉस स्क्वायर क्या है बच्चों, ये क्या बन जाएगा, देखो टू अपॉन वन है, खुद से देखो यहीं पे ये टू अपॉन वन है, ऊपर जाएगा तो वन अपॉन टू हो जाएगा, वन अपॉन टू का गुणा पाई अपॉन टू से हो जाएगा पाई अपॉन फोर, फिर माइनस तो माइनस वन अपॉन टू का गुणा एक्स से तो बच्चों एक्स अपॉन टू ये आ गया। ऐसे यहाँ भी होगा बच्चों साइन स्क्वायर, ये भी सेम चीज़ है, वैसे सिंप्लीफाइड होगी तो pi upon four minus x upon two. ठीक है प्यारे बच्चों, कोई दिक्कत यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए हमारे प्यारे प्यारे बच्चों को। तो बच्चे लोग आगे अपन देखते हैं y is equal to tan inverse root of, देखो कॉस कॉस स्क्वायर थीटा है ना अपॉन साइन स्क्वायर थीटा, दोनों सेम है ना, theta theta, cos square theta upon sine square theta बराबर क्या होगा, टैन स्क्वायर थीटा होगा। थीटा है क्या, pi upon four minus x upon two. यहाँ लिख दो कि since we know that sine theta upon cos theta is equal to होता है बच्चों टेन थीटा, ठीक है ना। तो y is equal to क्या हो जाएगा, tan इनवर्स, है ना, tan इनवर्स बच्चों tan स्क्वायर है तो रूट से क्या बाहर आएगा, केवल tan आएगा, है ना, tan आएगा, और है क्या angle pi upon four minus x upon two, है ना बच्चों। tan स्क्वायर था, स्क्वायर था तो रूट हट जाएगा, है ना। अभी अपन यहाँ एक फार्मूला लिखेंगे कि since we know that tan inverse tan theta अगर हो तो tan इनवर्स से tan खत्म होता है, थीटा बचता है, तो y is equal to tan inverse से tan खत्म होगा बच्चों, थीटा बचेगा pi upon four minus x upon two. ठीक है बच्चों, अब सिंप्लीफिकेशन हो गया। अब हमें करना होना, करना है डिफरेंशिएशन। अब हमें करना चाहिए प्यारे बच्चों अवकलन। तो अपन बोलेंगे दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, differentiating both side with respect to x, differentiating both side with respect to x, बच्चों y का differentiation d y upon d x, और फिर बच्चों d upon d x pi upon four का अलग अवकलन, x अपॉन टू का अलग अवकलन। तो प्यारे प्यारे बच्चों d y upon d x is equal to constant का अवकलन जीरो, एक्स अपॉन टू का वन अपॉन टू, कांस्टेंट का अवकलन जीरो, एक्स अपॉन टू का वन अपॉन टू। तो बच्चे यहाँ बोलेंगे since we know that d upon d x constant होता है जीरो और d upon d x x का होता है वन। ठीक है प्यारे बच्चों, तो बस हो गया। फिर यहाँ पे हो जाएगा d y upon d x is equal to minus का वन अपॉन टू। ये हमारा आंसर है बच्चों। आंसर मैच करें, एग्जाम्पल नंबर नाइनटीन बिल्कुल प्लस का वन अपॉन टू आ रहा है। अपन से कहाँ मिस्टेक हो गई प्यारे बच्चों? ओहो, बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी अपन ने तो यार। इतनी बड़ी मिस्टेक कैसे कर सकते हैं अपन, है ना। अपन ने तो बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी। चलो खैर, हो क्या मिस्टेक कर दी अपन ने, देखो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, मिटा रहा हूँ मैं, मुझे याद है, मुझे याद है कि मैंने मिस्टेक क्या करी है, इसलिए उसको मैं मिटा रहा हूँ। ठीक है बच्चों, देखो यहाँ तक तो राइट था। पहले अपन ने क्या लिखा, y is equal to बच्चों था क्या यहाँ पे tan इनवर्स था, फिर रूट ऑफ था प्यारे बच्चों, यहाँ पे था बच्चों कॉस स्क्वायर और pi upon four minus x upon two, बिल्कुल बच्चों था कि नहीं था। और फिर बच्चों यहाँ पे था अपॉन में साइन स्क्वायर और pi upon four minus x upon two. यहाँ तक बच्चों को याद है कि नहीं याद है प्यारे प्यारे बच्चों? अब आप ये बताओ कि क्या हो जाएगा, Cos square upon sine square, है ना बच्चों। हमें पता है कि कॉस थीटा और बटे sine theta is equal to क्या होता है यार, कॉट थीटा होता है। अपन ने टेन ले लिया, गलती कर दी, है ना। तो अगर कॉस बटे साइन कॉट होता है तो कॉस स्क्वायर बटे साइन स्क्वायर क्या होगा प्यारे बच्चों, कॉट स्क्वायर हो जाएगा ना। क्या हो जाएगा, कॉट स्क्वायर थीटा, और थीटा क्या है, pi upon four minus x upon two. अब ठीक है बच्चों को, अभी देखो तो y is equal to क्या है, tan इनवर्स। बच्चों स्क्वायर है तो रूट हट जाएगा, तो यहाँ बचेगा क्या बचेगा अंदर, अंदर बचेगा कॉट और pi upon four minus x upon two. अब प्यारे बच्चों इतना तो जानते हो, अगर बाहर tan इनवर्स है तो अंदर tan लाना चाहिए, अंदर tan आ जाए तो बहुत अच्छा, लेकिन अगर tan ना आके कॉट आ जाए तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम कॉट को बच्चों tan में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हम कॉट को tan में कन्वर्ट कर सकते हैं प्यारे प्यारे बच्चों, है ना। तो अभी अगर देखें अपन सही से तो क्या करें, y is equal to इस tan इनवर्स को बाहर रहने दें, है ना बच्चों। अभी अपन बोलेंगे कि सिंस, है ना, कॉट, है ना, ये कॉट थीटा है ना, हमें इसे tan के फॉर्म में लिखना है। तो अपन बोलेंगे बच्चों since tan 90 minus theta is equal to क्या होता है बच्चों, कॉट थीटा होता है। इसका मतलब हम कॉट थीटा के स्थान पे tan 90 माइनस थीटा कर सकते हैं। बच्चों यहाँ पे थीटा के स्थान पे समझना पड़ेगा है क्या, थीटा के स्थान पे ये पूरा है, मतलब ये कॉट थीटा लिखा हुआ है, तो कॉट थीटा को अपन लिख सकते हैं बच्चों tan 90 minus theta, tan 90 और माइनस थीटा, थीटा मतलब क्या भैया, थीटा मतलब pi upon four minus x upon two. बात समझ में आई कि नहीं आई बच्चों? कॉट थीटा को हम tan 90 माइनस थीटा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हमारे पास कॉट थीटा के स्थान पे कुछ और है, ये पूरा थीटा है, कॉट थीटा है, तो कॉट थीटा को हम tan 90 माइनस थीटा है ना कर सकते हैं। अब बच्चों यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे अपन, क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अपन ब्रैकेट ओपन करेंगे, है ना, करेंगे अपन ब्रैकेट ओपन, तो क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे हम बोलेंगे कि y is equal to, y is equal to tan inverse, tan inverse, है ना। अभी अपन यहाँ पे फार्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं। क्या फार्मूला है बच्चों, हम बोलेंगे सिंस we know that कि tan इनवर्स और अगर tan थीटा कभी होता है तो tan इनवर्स से tan खत्म हो जाता है, क्या बचता है, थीटा बचता है। तो y is equal to tan inverse से tan खत्म हो गया, केवल क्या बचा बच्चों, थीटा बचा, मतलब pi upon two minus pi upon four minus x upon two बचा। तो प्यारे प्यारे बच्चों y is equal to pi upon two minus के अंदर गुणा करेंगे तो pi upon four minus minus plus का x अपॉन टू। अब लिख दो अच्छी राइटिंग में, दोनों पक्षों का, है ना, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, differentiating both side with respect to x। प्यारे प्यारे बच्चों, तो y का डिफरेंशिएशन क्या होगा, dy upon d x, फिर यहाँ पे d upon d x क्या है बच्चों, पाई अपॉन टू है, माइनस पाई अपॉन फोर है और प्लस का x अपॉन टू है। तो प्यारे बच्चों d y upon d x is equal to constant का डिफरेंशिएशन जीरो, कांस्टेंट का differentiation zero, x upon two का वन अपॉन टू। यहाँ लिखेंगे since we know that d upon d x constant zero होता है और d upon d x x क्या होता है, वन होता है, इसलिए एक्स अपॉन टू क्या हो गया बच्चों, वन अपॉन टू हो गया, ठीक है ना। तो अब अगर देखें अपन तो d y upon d x is equal to केवल क्या बचा बच्चों, वन अपॉन टू, और यही हमारा आंसर है। तो पिछले बार का जो मिस्टेक हुआ था बच्चों उसके लिए सॉरी, है ना, अपन ने क्या कर लिया, अब अब अपन ने उस मिस्टेक को सुधार लिया है, ठीक है प्यारे बच्चों। तो अब एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी वेरी इजी है ना, example number twenty one is also very easy. देखो अब क्या है बच्चों कि अब अपन जो क्वेश्चन कर चुके हैं उन्हीं क्वेश्चन के टुकड़े मिल रहे हैं, है ना। अब आप बताओ यार, अगर आपको आ, क्या मिले, एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी जैसा कुछ मिले, cos x upon one plus sine x, तो नहीं कर लोगे सही सही। कॉस एक्स ऊपर है अपॉन में वन प्लस साइन एक्स है, तो भैया क्या करो, कॉस को भी साइन में, साइन को भी कॉस में कन्वर्ट कर लो, वही तो करोगे। चलो मात्र एक कर देते हैं एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी, उसके बाद ट्वेंटी वन अपन नहीं करेंगे यार, इतना थोड़ी करेंगे, इतना थोड़ी समय है, ये सब सड़े सड़े क्वेश्चन बताते रहें, है ना। तो बच्चों चलें अपन एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी कर देते हैं, है ना। तो एग्जाम्पल नंबर अपन चलो ट्वेंटी कर देते हैं प्यारे प्यारे बच्चों। एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी कहता है कि y is equal to है बच्चों tan इनवर्स, tan इनवर्स क्या है, cos x upon one plus sine x। प्यारे बच्चों मैंने बोला है आपके पास वन प्लस साइन एक्स का फार्मूला नहीं है, वन प्लस कॉस एक्स का है। वन प्लस कॉस एक्स मिले तो खुश हो जाओ, लेकिन वन प्लस साइन एक्स मिले तो थोड़ा सतर्क हो जाओ कि कुछ करना पड़ेगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करना पड़ेगा। तो y is equal to प्यारे प्यारे बच्चों tan इनवर्स कॉस एक्स है तो कॉस एक्स कर दिया। बच्चों अपन वन प्लस साइन एक्स को क्या लिख सकते हैं, वन प्लस, पहली चीज़ तो हम बोलेंगे कि cos 90 minus theta is equal to sine theta. इसका मतलब प्यारे बच्चों कॉस 90 को पाई अपॉन टू बोलेंगे, थीटा के स्थान पे एक्स कर दें तो हो जाएगा बच्चों साइन एक्स। इसका मतलब साइन एक्स के स्थान पे हम क्या कर सकते हैं, cos pi upon two minus x कर सकते हैं। बच्चे लोग रटना नहीं है, रटना नहीं है कि इसको अपन कन्वर्ट करें। क्यों कन्वर्ट करना है? कन्वर्ट इसलिए करना है कि वन प्लस साइन का फार्मूला नहीं होता, वन प्लस कॉस का फार्मूला होता है। तो वन प्लस कॉस करने के लिए अपन इस साइन को कॉस में कन्वर्ट कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, अभी अपन आगे बढ़ जाएं फिर, तो ये जो कॉस एक्स है, है ना, यही करना है ना। तो अब ये जो कॉस एक्स है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब इसलिए होगा, है ना बच्चों, थोड़ा सा डिस्टर्ब इसलिए होगा कि अब देखो ये हमने बोला सेम कास्ट के होने चाहिए। अगर एक्स एंगल वाला है तो यहाँ भी एक्स एंगल वाला रहे। तो यहाँ देखा जाए बच्चों तो यहाँ पे तो एंगल क्या है, pi upon two minus x है, यहाँ पे एंगल ओनली एक्स है, तो इसे भी pi upon two minus x करना पड़ेगा। तो एक और फार्मूला अपन लगाएंगे कि प्यारे प्यारे बच्चों साइन 90 है ना, चाहे यहीं पे लगा दें अपन, जो हमारा साइन 90 और माइनस एक्स होता है, साइन 90 माइनस एक्स होता है वो कॉस एक्स के बराबर होता है। मतलब कॉस एक्स के स्थान पे अपन क्या कर सकते हैं, अपन कर सकते हैं बच्चों साइन 90 माइनस एक्स। अब दोनों के एंगल सेम हो गए, अब लगा दो फार्मूला। ठीक है बच्चों, तो हो जाएगा y is equal to tan inverse, tan inverse बच्चों साइन थीटा, साइन थीटा फार्मूला क्या होता है, ये वाला फार्मूला मिटा रहा हूँ मैं, आप लिख लेना। मुझे फार्मूला समझाने के लिए अधिक जगह चाहिए होती है। हम बोलेंगे मुझे सिंस हमें पता है कि साइन टू थीटा होता है टू साइन थीटा और कॉस थीटा। हमें पता है बच्चों कि साइन थीटा होता है two sine theta upon two और कॉस थीटा अपॉन टू। मतलब फंडा ये है कि जो भी इधर एंगल रहेगा उसका इधर आधा रहेगा। टू थीटा का आधा थीटा, थीटा का आधा theta upon two, theta upon two. इसका मतलब क्या, जो भी एंगल रहे, जैसे sine pi upon two minus x है तो two sine pi upon two minus x upon two है ना, थीटा था तो थीटा अपॉन टू, ये पूरा है ये पूरा अपॉन टू, और cos pi upon two minus x upon two, प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है ना। तो अब साइन इसके स्थान पे अपन two sine pi upon two minus x upon two और फिर cos pi upon two minus x upon two, फिर पूरे अपॉन में हमें पता है one plus cos two theta होता है बच्चों टू कॉस स्क्वायर थीटा, है ना बच्चों। One plus cos two theta होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा, तो वन प्लस कॉस थीटा हो जाएगा two cos square theta upon two. फंडा यहाँ भी वही है कि जो भी एंगल रहे उसका आधा कर दो, है ना बच्चों। तो वन प्लस कॉस एंगल है मान लो ये, तो two cos square angle upon two, angle क्या है pi upon two minus x, angle upon two कर दिया। तो बच्चों अब क्या होगा, इस टू से टू कैंसिल होगा, एक cos square pi upon two minus x upon two से एक cos pi upon two minus x upon two cancel, है ना बच्चों, ये सेम है ना, एकदम से कैंसिल हो गया। अब देखते हैं बचा क्या, है ना बच्चों, अब बचा क्या अपने पास, तो y is equal to है, क्या है अपने पास, tan इनवर्स, है ना बच्चों, क्या है tan इनवर्स, ये अपने पास बचा है sine of, sine of pi upon two minus x upon two, है ना, पूरा अपॉन, फिर cos of pi upon two minus का एक्स अपॉन टू, है ना बच्चों। तो अभी अगर अपन देखें तो क्या हो जाएगा, है ना बच्चों, क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, इसको अपन सिंप्लीफाई कर चुके हैं, तो यहाँ पे क्यों सिंप्लीफाई करें, बगल में कर लेते हैं कि pi upon two minus x का अपॉन टू है, इसे कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, है ना बच्चों। तो इसके अपॉन में कुछ नहीं, अपन वन कर सकते हैं, तो pi upon two minus x, ये टू अपॉन वन पलट के ऊपर जाएगा तो वन अपॉन टू बन जाएगा, वन अपॉन टू का अंदर गुणा करेंगे, वन अपॉन टू का गुणा पाई अपॉन टू से तो पाई अपॉन फोर, एक्स से तो एक्स अपॉन टू, मतलब इतने को हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, pi upon four minus x upon two कर सकते हैं। तो हो जाएगा बच्चों y is equal to tan inverse, क्या हो जाएगा, साइन का pi upon four minus x upon two upon में बच्चों कॉस का pi upon four minus x upon two. अब बच्चों हमें ये बात भी पता है कि sine theta upon cos theta क्या होता है, tan थीटा होता है। क्या होता है बच्चों, tan थीटा होता है। हम बोलेंगे सिंस we know that कि sine theta upon cos theta is equal to tan theta होता है, तो प्यारे बच्चों y is equal to tan inverse sine, है ना बच्चों, है ना, sine pi upon four minus x upon two upon cos pi upon four minus x upon two क्या हो जाएगा, tan pi upon four minus x upon two. तो प्यारे प्यारे बच्चों हम बोलेंगे सिंस we know that कि tan इनवर्स tan थीटा क्या होता है, केवल थीटा होता है, तो यहाँ पे tan इनवर्स से tan गायब, तो y is equal to केवल बचेगा pi upon four minus x upon two, है ना बच्चों। अब जल्दी से, शायद कैमरे की बैटरी भी जाने वाली है बच्चों, है ना, तीस मिनट तो रहता ही है, बैटरी भी बहुत कम थी आज, तो अपन जल्दी इसको डिफ्रेंशिएट करें। तो अपन लिखेंगे दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, differentiating both side with respect to x, y का differentiation d y upon d x, यहाँ लगाएंगे d upon d x pi upon four minus x upon two, तो बच्चों d y upon d x is equal to pi upon four का जीरो होगा, एक्स अपॉन टू का वन अपॉन टू होगा, तो फाइनल आंसर क्या आ गया, इसको यहीं मिटा दें, माइनस वन अपॉन टू हमारा आंसर आ गया प्यारे बच्चों। तो अब थोड़े से बचे हैं एक या दो वीडियो के लिए एग्जाम्पल, तो इस एक या दो वीडियो बाद अपन ये पूरा एक्सरसाइज द एंड कर देंगे। तो मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में, इसी के साथ बहुत बहुत नमस्कार।